जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को अक्षय नवमी यानी आंवला नवमी का पर्व मनाया जाता है। अक्षय नवमी के दिन आंवले के वृक्ष की पूजा होती है, जिससे अखंड सौभाग्य, आरोग्य, संतान और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि साल 2022 में अक्षय नवमी का पर्व कब मनाया जाएगा, 1 नवंबर को या फिर 2 नवंबर को, इसकी सही तारीख क्या रहेगी। साथ ही हम आपको अक्षय नवमी की पूजा का शुभ मुहूर्त भी बताएंगे। इसके अलावा अक्षय नवमी की पूजन सामग्री और संपूर्ण पूजा विधि की जानकारी भी दूंगी। साथ ही आपको अक्षय नवमी की व्रत कथा और इस दिन किए जाने वाले 3 काम भी बताऊंगी, जिसे करके आप अपने घर में सुख समृद्धि सदा सर्वदा के लिए प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में आंवला नवमी का बहुत अधिक महत्व बतलाया गया है। इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे भगवान विष्णु जी की पूजा का विधान है। इस दिन आंवले के पेड़ की पूजा की जाती है। मान्यता है कि आंवले के पेड़ में कई देवी देवताओं का वास होता है। आंवला नवमी पर आंवले के पेड़ की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। आपको बता दें कि इस साल आंवला नवमी के दिन 3 शुभ संयोग भी बन रहे हैं। इस दिन धनिष्ठा नक्षत्र होने से मित्र और शतभिषा नक्षत्र होने से मानस नाम के 2 शुभ योग बन रहे हैं। इनके अलावा वृद्धि योग भी इस दिन बनेगा, इसलिए इस बार की आंवला नवमी और भी श्रेष्ठ हो गई है। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि साल 2022 में आंवला नवमी यानी अक्षय नवमी का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि नवमी तिथि की शुरुआत 1 नवंबर 2022 की रात को ग्यारह बजकर चार मिनट पर हो रही है और नवमी तिथि की समाप्ति 2 नवंबर 2022 की रात को नौ बजकर नौ मिनट पर होगी। तो उदया तिथि की मान्यता के अनुसार आंवला नवमी का पर्व 2 नवंबर 2022 दिन बुधवार को मनाया जाएगा और अक्षय नवमी की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह पाँच बजकर इकतीस मिनट से लेकर सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि 5 घंटा 35 मिनट की रहेगी।
दोस्तों, ये व्रत घर की महिलाएं संतान प्राप्ति और परिवार के सुख समृद्धि के लिए करती हैं। चलिए जानते हैं कि आंवला नवमी के पूजन में कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता होती है। इसके लिए आंवले के पौधे और फल की आवश्यकता होती है। इसके अलावा तुलसी का पत्ता, कलश, गंगा जल, फूल, फल, मिठाई, कुमकुम, हल्दी, अक्षत, नारियल, कच्चा सूत का धागा या लाल कलावा, दीपक, धूप, श्रृंगार का सामान, घी, कपूर आदि चीज़ों की आवश्यकता होती है। दोस्तों, आंवला नवमी के दिन महिलाएं प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्वच्छ वस्त्र धारण करती हैं। इसके बाद व्रत का संकल्प लेती हैं। इस दिन आंवले के पेड़ की पूजा होती है और उसी के पास भोजन भी किया जाता है। इसलिए जहां आंवले का पेड़ होता है वहां जाकर उसकी साफ सफाई करें, या फिर आप अपने घर पर आंवले का छोटा सा पौधा घर में गमले में लगाकर उसकी भी पूजा कर सकती हैं। आप सर्वप्रथम आंवले के पेड़ के पास जल भरकर कलश स्थापित करें। आप सबसे पहले कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें और उसके मुख में मौली बांध लें। अब कलश में हल्दी, सुपारी, फूल, एक सिक्का डाल दें। अब आप कलश के मुख में नारियल स्थापित कर दें। नारियल में भी स्वास्तिक का चिन्ह और मौली अवश्य बांध लें। फिर आप आंवले के पेड़ की पूजा करें, उसे जल व कच्चे दूध से सींचें। इसके बाद रोली, अक्षत, फल, फूल आदि चढ़ाएं। मिठाई का भोग लगाएं, धूप दीप जलाएं। इसके बाद आप कच्चे सूत से या लाल धागे से आप आंवले के पेड़ की आठ या 108 बार परिक्रमा अवश्य करें। इस परिक्रमा में आठ या 108 की कोई भी चीज़ भी चढ़ाई जाती है। इसमें महिलाएं बिंदी, टॉफी, चूड़ी, मेहंदी, सिंदूर आदि कोई भी वस्तु का चुनाव करती हैं और हर परिक्रमा में इसे आंवले के पेड़ के नीचे चढ़ाती जाती हैं। बाद में ये चीज़ें किसी सुहागिन महिला या ब्राह्मणी को दान कर दी जाती हैं। इसके बाद आप अक्षय नवमी यानी आंवला नवमी की व्रत कथा अवश्य सुनें। आप हो सके तो इस दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी करें। इसके बाद आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, पूजा करने के बाद वहीं बैठकर खाना भी खाया जाता है, जो आप घर से बनाकर लाई हों या कुछ लोग वहां भी खाना बनाकर खाते हैं। अगर संभव हो तो परिवार के सभी सदस्य इस दिन आंवले के वृक्ष के नीचे ही बैठकर भोजन करें। इससे घर परिवार में हमेशा खुशहाली बनी रहती है। दोस्तों, आंवला नवमी के दिन ये तीन काम करना बेहद ही शुभ और फलदायी माना गया है। आपको बता दें कि इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे भोजन बनाकर आप किसी ब्राह्मण को खिलाएं। इसके बाद खुद भी आंवले के पेड़ की छांव के नीचे भोजन करें। ऐसा करना बेहद ही शुभ माना जाता है।
ऐसा करने से आपकी जो भी मनोकामना होती है वह शीघ्र पूरी हो जाती है। इसके अलावा अक्षय नवमी के दिन दान का भी बहुत अधिक महत्व होता है। इस दिन किसी ब्राह्मण महिला को सुहाग का सामान या खाने की वस्तु या पैसा दान करना बेहद ही शुभ माना गया है। इस दिन गरीबों को अनाज या वस्त्र दान दें, इससे भी आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। इसके अलावा जो लोग अक्षय नवमी का व्रत नहीं रखते हैं या जो लोग पूजा नहीं करते हैं तो वह भी अक्षय नवमी के दिन आंवले के पेड़ के नीचे एक शुद्ध घी का दीपक अवश्य जलाएं। इसके बाद आठ बार परिक्रमा करते हुए कलावा लपेटें। इसके बाद अपनी मनोकामना बोलें। आप देखिएगा कि आपकी मनोकामना शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। चलिए अब सुनते हैं अक्षय नवमी यानी आंवला नवमी की व्रत कथा, जो इस प्रकार है। एक व्यापारी और उसकी पत्नी जो काशी में रहते थे, उनकी कोई भी संतान नहीं थी। इसी कारण व्यापारी की पत्नी हमेशा दुखी सी रहती थी और उसका स्वभाव भी चिड़चिड़ा हो गया था। एक दिन उसे किसी ने कहा कि अगर वो संतान चाहती है तो वह किसी जीवित बच्चे की बलि भैरव बाबा के सामने दे दे, इससे उसको संतान प्राप्ति होगी। उसने ये बात अपने पति से कही, लेकिन पति को ये बात फूटी आंख ना भाई। पर व्यापारी की पत्नी को संतान प्राप्ति की चाह ने इस तरह से बांध दिया था कि उसने अच्छे बुरे की समझ को ही त्याग दिया और एक दिन एक बच्चे की बलि उसने भैरव बाबा के सामने दे दी, जिसके परिणाम स्वरूप उसे कई रोग हो गए। अपनी पत्नी की ये हालत देख व्यापारी बहुत दुखी था। उसने इसका कारण पूछा, तब उसकी पत्नी ने बताया कि उसने एक बच्चे की बलि दी है, उसी के कारण ऐसा हुआ है। ये सुनकर व्यापारी को बहुत क्रोध आया और उसने उसे बहुत मारा। पर बाद में उसे अपनी पत्नी की दशा पर दया आ गई और उसने उसे सलाह दी कि वो अपने इस पाप की मुक्ति के लिए गंगा में स्नान करे और सच्चे मन से प्रार्थना करे। व्यापारी की पत्नी ने वही किया। कई दिनों तक गंगा स्नान किया और तट पर पूरी श्रद्धा के साथ पूजा की। इससे प्रसन्न होकर माँ गंगा ने एक बूढ़ी औरत के रूप में व्यापारी की पत्नी को दर्शन दिए और कहा, उसके शरीर के सारे विकार दूर करने के लिए वह कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी के दिन वृंदावन में आंवले का व्रत रखकर उसकी पूजा करेगी तो उसके सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। व्यापारी की पत्नी ने बड़ी ही विधि विधान के साथ पूजा की और उसके शरीर के सभी कष्ट दूर हो गए और उसे सुंदर शरीर की प्राप्ति हुई।
साथ ही उसे पुत्र की भी प्राप्ति हुई। तभी से महिलाएं संतान प्राप्ति की इच्छा से आंवला नवमी का व्रत रखती हैं। तो बोलो विष्णु भगवान की जय। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।